मित्रों चैमातादी कैसे हैं आप सब ये बताने के लिए कमेंट में चैमातादी चरू लिखें मातारानी आप सभी का कल्यार करेंगे मित्रों वर्स दोखजा 23 में दिवाली कब है जानिए सही तीनवतारी क्या है पूजा का सुप मुहूरत कब है पूजा विधी क्या है जानेंगे इस वीडियो में लेकिन वीडियो सुरू करने से पहले आप से रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सस्क्राइब नहीं किया करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और जादे से जादे सेर करेंगे मित्रों हिंदू पंच्यांग के अनुसार दिवाली का पर्व हर वर्स कार्तिक मास के क्रिष्ट पक्ष की आमवस्यातिति को मनाया जाता है इस दिन धान की देवी अध 5 दिनों तक चलता है जो की धान-3 तयरस से शुरु होता है और भाई दोच के दिन समप्त होता है। ऐसी मानेता है कि दीवाली के दिन स्वयम माता लच्मी धर्ती पर आती हैं और घर घर में बीचरण करती इसलिए दिवाली पर घरों की साप सफाई करके बिधी विधान के साथ पूजन करने से माता लच्मी की विश्यस क्रिपा होती है मित्रू अब पूजा करने की बिधी को भी चान लेते हैं जो इस प्रकार है दिवाली के दिन लच्मी पूजन से पहले घर की साप सफाई करे और पूरे घर में वातावरण की सुध्धी और पवित्ता के लिए गंगा जल का छिरकाव करे साथ ही घर की द्वार पर रंगोली और दियों का एक सरिंखला बनाएं पूजा इस्थल पर एक चोंकी रखे और लाल कपड़ा बिछा कर उस पर माता लच्मी जी और गणेश ची की मूर्ती रख दे चोंकी के पास जल से भरा एक कलस रखे माता लच्मी और गणेश की मूर्ती पर तिलक लगाए और दीपक जलाकर जल मोली चावल फल गूड हर्दी अभीर गुलाल आधी अरपित करे और माता लच्मी की इस्तुति करे और भगवान कुवेर की विधी विधान के साथ पूजा करे लच्मी पूजन करने के लिए पूरे परिवार को एक साथ होकर करना चाहिए महालच्मी पूजन की बाद तिजोरी, बही खाते और व्यापारिक उपकरण की पूजा करे पूजन करने की बाद स्रद्धा अनुसार जरूरत मंद लोगों को मिठाई और दान दच्छा दे माननता है कि ऐसा करने से धन की हानी नहीं होती है दीवाली के दिन ब्रिध जन और बच्चों को छोड़ कर अन्य व्यक्तियों को भोजन नहीं करना चाहिए साम को महालच्मी पूजन करने की बाद ही भोजन ग्रहन करना चाहिए मित्रू, अब आपको बता दें कि वर्ष 2023 में दिवाली 12 नवंबर दिन रविवार को मनाई जाएगी आम वस्या तिथी सुरू होगी 12 नवंबर 2023 को दोपहर 2 बचकर 45 मिद पर आम वस्या तिथी समाप्त होगी 13 नवंबर 2023 को दोपहर 2 बचकर 55 मिद पर लच्मी पूजन करने का सुप महुरत है साम 5 बचकर 49 मिद से लेकर राद 7 बचकर 35 मिद तक रहेगा यानि पूजन करने की कुल आउदी होगी 1 घंटा 56 मिनट प्रदोस कालमी पूजा का सुप महुरत है साम 5 बचकर 29 मिद से लेकर राद 8 बचकर 8 मिद तक रहेगा बिशब कालमी पूजा का सुपूरत है साम पांच बच कर 49 मिनट से लेकर रात साथ बच कर 35 मिनट तक लहेगा